तो खुछ बॉर्निंग फैंट्स मैं आपके ले गया हूं अपना अगरा अगरा टॉपिक प्रिजन्ट कंटिनु पहले आपने तो वीदियो देखे होंगे प्रिजन्ट सिंपले तेंस्के पार्ट 1 खालकमज दे ले गया हूं रिजने पी आई करेंट कंटीनों प्रिस्owan कंटीनींव जैसे मैं तोड़ा साइसके बारे में हित दीया था कंटीनिव मेंं रहा यानि कि जो काम लगातार होता है प्लस प्रेजेंट है तो प्रेजेंट का इडेंटिफी जैसे में आपके पहले के वीडियो में पता रखा है कि एक सीज बहुत प्रेजेंट में वह है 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 हो सकता है है से हूँ भी हो सकता है कोई काम कंटीन्यू चलता है लगातार चलता है वह होता है कोड़े दो रही है सीता कपड़े धो रही है काम करने वाली शीता है और सीता काम क्या कर रही है दोने का दोने का जो काम है वो लगातार च्वरा है इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं इसका इसका बनता है वह आपका यह है कि subject plus is mr plus one of ki first form plus ing plus object subject plus is rm plus one of ki first form ke saat ing plus object subject you know very well subject means होता है काम करने वाला object also you know very well object means when you will do and you work you will put an effect or any other things अब कोई भी काम करते हो उसका किसी इस पर असल पड़ता है किसी पर तो वहता है आपका object जैसे सीता कपड़े दो रही है काम करने वाली आपकी सीता है लेकिन सीता काम करती है आपके धोने का तो सीता का काम हो गया धोना लेकिन दोती किसको है कपड़ों को तो object होगे कपड़े याने की clause subject is mr plus word की first form ing plus object आगे next point आता है किसे इस mr is use होता है आपका singular singular के साथ और m particular use होता है आपका i के साथ और r use होता है आपका plural के साथ singular में he, c कोई भी नाम हो सकता है i के साथ आपका m होई गया plural में आपका u, v, d यह सारे के सारे आपके plural होते है इंपोर्टेंट इसकी identify second इसका formula identify करेंगे identify करने के बाद में important जो चीज़ हो यह है कि हमें इसका formula अच्छे से पता होना चाहिए ताकि हम इन sentence को आसानी से convert कर सके इंपोर्टेंट पार्ट है in English का ताकि आप किसी sentence को आसानी से बना सको और कुछ लिखा हुआ है कुछ लिखा हुआ है उसको आसानी से आप क्यार कर सको समझ सको तो हमें sentence बढा करके चेक करते हैं मैंने sentence दिया है सीटा कपड़े धो रही है इसको मैं formula के हिसाब से बनाता हूं formula आप सबने note कर दिया होगा सीटा कपड़े धो रही है काम करने वाली होगी सीटा अकेली है इसलिए is काम करती है सीटा धोने का और धोने को इंग्लिश में कहते हैं वास पॉमिला कहता है अएजी कंटीन्यू का sentence होता है तो हमें use करना है आ इंजी सीटा इज वासिंग सीटा धो रही है किसको धो रही है कपड़े को या निकी क्लोस एक कपड़ा तो है ज्यादा कपड़े है इसलिए होगा क्लोस सीटा है वह क्या कर नहीं है दो रही है अब इसको sentence को अगर नेगेटिव में convert करना होगा पहले वाले वीडियो से मैंने बता है negative में not कैसे use होता है और not कहां आता है तो इसी sentence को negative में convert करना होगा not का use करना होगा sentence बनेगा सीता कपड़े नहीं दो रही है इंत्रोगेटिव बनेगा क्या सीता कपड़े दो रही है है इंट्रोगेटिव नेगा., क्या सीता कपड़े नहीं दो रही है नोट अगर लगेगा इसलेंस है तो, सीता is not washing C Goldman और अगर आपका आएगा है इंट्रोगेटिव हेल्पी वर्फ आगे आजाती है इज़ सीता इज़ सीता वासेग्ग क्लोज पीछे कॉस्टक्राइब और इंट्रोगेटिम नेगेटिव होता है तो इस सीता और यहां इसकी जग्ए आजालेगा आपका नौज सीता नौज वसिंग कलॉज यह आपका अप्रेजंट कंटीनियू ठैंज अब प्रजंट के पेट कुछ संटेंज देता हूं जो आप बनाकर देखिए कि आपसे हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं तागी आपको पता से ले और आप अतना आसा किसे फ्रीड वे आपका जो अंसर है वो मुझे कमेंट बोक्स में बता सेकें आपका सेंटेंस है तुम खाना खा रहे हो दूसरा क्या तुम पाट प्यार नहीं कर रहे पीछे कॉसन मार्क आपका तीसरा बनता है हम दिल्ली हम दिल्ली जा रहे है और आपका च्यार नंबर जो कॉस्टन है वह बन च्यार नंबर सेंटेंस वह मैं आपको दे रहा हूं मोहन बाजार नहीं जा रहा है इसको बना करोगे और बनाने के बाद इसके पहले के वीडियो देखोगे तो आपको प्रेजेंट सिंप्ल टैंस आसानी से समझ में आएगा प्रेजेंट सिंप्ल प्रेजेंट कंटिंई इसके बाद में नच्ट वीडियो हमारा आएगा उसमें हम लेंगे प्रेजेंट प्रेफेक्ट टैंस और इसके लिए आपको नच्ट वीडियो का वेंट करना पड़ेगा thank you welcome and see videos and give your feedback and I'm always ready for your help thank you